हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं बहुत ही ऑथेंटिक मूवी जिसका नाम है अटैक ऑफ 50 फीट वुमेन। तो मूवी स्टार्ट होती है और हम नैन्सी नाम के लड़की को देखते हैं जो कि अपने निकम्मे पति को ढूंढ रही है। नैन्सी अपने शादी के बाद खुश नहीं थी, इसलिए वो सेक्रेटरी आंटी के पास आती है। यहाँ नैन्सी बताती है कि उसकी शादी हैरी से हो चुकी है, जो कि उसके पिता के कंपनी में काम करता था। उसके पति को बस नैन्सी के पैसों से मतलब है, वो नैन्सी को जरा भी भाव नहीं देता था। नैन्सी उसके घर के बाहर से आवाज लगाती है, लेकिन उसका निकम्मा पति बाहर नहीं आता है, तो नैन्सी वहां से चली जाती है। हैरी का अफेयर लाली पार्कर से चल रही है और इधर नैन्सी गुस्से में कार ड्राइविंग करते हुए जा रही थी कि तभी उसे आसमान में कुछ दिखाई देती है और वो एक एलियन का बोट होता है। नैन्सी गाड़ी स्टार्ट करने की कोशिश करती है, लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है। तभी उस बोट से लेजर निकलकर नैन्सी पर गिरती है और इसके बाद गाड़ी स्टार्ट हो जाती है और नैन्सी जल्दी से वहां से भाग जाती है और हैरी के पास आ जाती है। तभी वहां पुलिस भी आ चुकी थी। नैन्सी बहुत घबराई हुई थी। वो कहती है कि मैंने एलियन का यूएफओ देखा है और उसने मुझ पर लेजर डाली। तो नैन्सी की बात पर कोई भी यकीन नहीं कर रहा था। शेरिफ नैन्सी को लेकर उसी जगह पर जाता है जहां उसने एलियन का बोट देखी थी। तभी एक पुलिस वाला हैरी से कहता है कि आपकी वाइफ ने एलियन का यूएफओ देखी है। तो हैरी को इसमें अपना फायदा दिखने लगता है। वो कहता है कि अगर ये सच है तो इसमें हमें पैसे मिल सकते हैं। नैन्सी सैरी को वो जगह दिखा रही थी कि तभी वहां पर नैन्सी के डैड आ जाते हैं और नैन्सी को लेकर वहां से चले जाते हैं। तभी नैन्सी से कहती है कि तुमने कुछ भी नहीं देखा, सब कुछ भूल जाओ और तुम किसी को बताओगे भी नहीं, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि तुम्हारी वजह से मेरी इज्जत डाउन हो। इसके बाद हैरी भी घर आ जाता है और नैन्सी से कहता है कि मैंने एक एलियन यूएफओ देखी, क्या तुम्हें यकीन है मुझ पर? तो हैरी कहता है कि यस। वो नैन्सी पर यकीन कर लेता है। अगले दिन नैन्सी अपने साइकियाट्री आंटी से मिलने जाती है और कहती है कि मैंने एलियन का बोर्ड देखा, क्या आप मुझ पर यकीन करते हैं? तो सेक्रेटरी आंटी कहती है यस बेटा, हमें तुम पर यकीन है। इसके बाद नैन्सी अपने पति हैरी से कहती है कि मुझे उस जगह पर जाकर सबूत इकट्ठे करने चाहिए ताकि लोग मुझ पर ट्रस्ट कर सके। फिर वो दोनों उसी जगह पर जाते हैं जहां नैन्सी ने एलियन शिप देखी थी। कुछ देर बाद वहां वही शिप आ जाती है तो नैन्सी वो शिप देखकर बहुत खुश हो जाती है। वो कहती है कि देखो मैंने कहा था ना, लेकिन मुझ पर कोई यकीन नहीं कर रहा था। इसके बाद नैन्सी बहुत एक्साइटेड हो जाती है और वो शिप के नीचे चली जाती है और वो एफयू नैन्सी को पकड़ लेता है और नैन्सी को अंदर खींच लेती है। और इसके बाद लाली पार्क को छत पर से कुछ आवाज सुनाई देती है जिससे वो ऊपर छत पर देखने जाती है तो वहाँ उसे नैन्सी दिखाई पड़ती है। तभी लाली पार्क उसे पूछती है कि तुम यहाँ कैसे आई? तो नैन्सी कुछ बताने वाली होती है, वो आसमान की तरफ इशारा करते हुए बेहोश हो जाती है। तो साइकेट्री कहती है कि सब ठीक है, बस इसे आराम की जरूरत है। नैन्सी के फादर नहीं चाहते थे कि ये बात बाहर आए क्योंकि उनको बेइज्जती पसंद नहीं था। हैरी और नैन्सी के पिता के बीच इसी बात को लेकर बहस हो जाती है। तभी वहाँ नैन्सी भी आ जाती है। हैरी को नैन्सी की माँ पर comment करते हुए नैन्सी सुन लेती है, जिससे नैन्सी बहुत ही गुस्सा हो जाती है। और तभी हम देखते हैं कि नैन्सी का साइज़ अचानक बढ़ने लगा और बढ़ते बढ़ते वो छत में घुस जाती है। फिर अगले सुबह हैरी एक डॉक्टर को बुलाता है नैन्सी को देखने के लिए। वो डॉक्टर भी नैन्सी को देखकर हैरान हो जाते हैं। सेक्रेटरी कहती है कि वो नॉर्मल इंसान की तरह ही है, बस उसका साइज़ बढ़ गया है। वो डॉक्टर नैन्सी के साथ ले जाने के लिए कहती है, लेकिन नैन्सी मना कर देती है। रात में नैन्सी एक छोटा स्विमिंग पूल में बैठी थी, तभी वहाँ पर हैरी भी आ जाता है। तो नैन्सी कहती है कि मेरा दिल बहुत ही तेज़ी से धड़क रहा है और मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो इस पर हैरी कहता है कि गुड नाइट नैन्सी। तो इस पर नैन्सी फिर गुस्सा हो जाती है और अगले सुबह हैरी के डॉक्टर भी एक बड़ा सा इंजेक्शन लेके आता है और कहता है कि इसमें थोड़ा सा नींद की दवा है जिससे तुम्हें आराम मिलेगी। मेरे पास तुम्हारे पति और तुम्हारे डैड का परमिशन है, तुम इसे ले लो। तभी नैन्सी उस इंजेक्शन को ले लेती है और वो डॉक्टर को देने लगती है। वो कहती है कि इस इंजेक्शन की ज़रूरत तुम्हें है, लेकिन ऐसा करते हुए सेक्रेटरी उसे रोक लेती है। इसके बाद हैरी डिनर के लिए आता है, फिर वो दोनों साथ में डिनर करते हैं। तभी नैन्सी कहती है कि जब से ये सब हुआ है हम एक दूसरे को काफी करीब आ गए हैं। वो कहती है कि तुम्हें पता है हम लास्ट टाइम कब साथ में डिनर किए थे? नैन्सी कहती है कि क्या तुम्हें गैलीवर ट्रेवल के बारे में सुना है? मुझे वैसा ही फीलिंग आ रही है, मेरे आसपास सब खिलौना लग रहा है। गलीवर ट्रेवल का प्यार का इमेजिन करो, मजा आएगा। तो हैरी कहता है कि तुम पागल हो गई हो, तुम अभी अननेचुरल हो। ये बात सुनकर नैन्सी गुस्सा हो जाती है और वो ट्रक को उठाकर फेंक देती है। हैरी कहता है कि कुछ नहीं, तुम एक बड़ा मजाक हो। तभी हैनिन कहती है कि अबे कीड़ा, मैं तुम्हें मचल दूंगी। पर अचानक हैनिन बेहोश होकर वहीं गिर जाती है तो हैरी वहां से दुम दबा कर भाग लेता है। इधर नैन्सी के पिता भी अपने प्रोजेक्ट में बिजी होते हैं और हैरी भी अपने लाली पार्क से इश्क लड़ा रहा होता है। इन दोनों को नैन्सी के कोई परवाह नहीं है। कुछ देर बाद नैन्सी को होश आता है और वो हैरी को ढूंढने लगती है। वो ढूंढते ढूंढते शहर आ जाती है और पूछती है कि मेरा हस्बैंड कहाँ है। नैन्सी को देखकर सब डर जाते हैं और इधर उधर भागने लगते हैं। नैन्सी घर घर जाकर अपने पति को ढूंढने लगती है और नैन्सी के पिता को भी पता चल गया था कि नैन्सी अब शहर आ चुकी है। नैन्सी हैरी को ढूंढते ढूंढते उसके करीब आ जाता है और लाली पार्क उस पर गन छोड़ने लगती है, लेकिन नैन्सी उसे खिलौने की तरह ठुमक देती है। हैरी वहां से भागने की कोशिश करता है, लेकिन नैन्सी उसे कार सहित उठा लेता है और हैरी को बाहर निकालता है कि तभी ट्रीट वाले हेलीकॉप्टर लेके आ रहे थे। नैन्सी हेलीकॉप्टर को देखकर भागने लगती है। ये लोग भी नैन्सी को देखकर हैरान हो गए थे। भागते भागते नैन्सी शहर से दूर आ जाती है। तभी उसके आगे बिजली का खंभा आ जाता है और नैन्सी वहीं रुक जाती है। नैन्सी के पिता उसे मना करने के बजाय वो कहती है कि इन सब के सामने मेरी बेइज्जती मत करवाओ। तभी नैन्सी कहती है कि तुम कैसे डैड हो, मेरा आज तक भी तुम्हें ख्याल नहीं आया, केवल पैसों के पीछे भागते रहते हो।
और यहाँ वो अपने ही डैड पर गुस्सा करती है। तो उसके डैड पुलिस वाले से कहते हैं कि तुम्हारे पास गन है, तुम लोग कुछ करते क्यों नहीं? तभी सीनियर ऑफिसर बोलता है कि कोई फायर नहीं करेगा, जब तक हम नहीं कहें फायर जब तक कोई नहीं करेगा। तभी सिपाहियों को लगा कि उसका बॉस फायर करने के लिए बोले हैं तो एक एक करके फायर करने लगते हैं, जिसे नैन्सी डगमगा के उसी तार पर गिर जाती है, जिसे उसे करंट लग के द एंड हो जाती है। और ये मूवी कुछ इस तरह से यही खत्म हो जाती है। दोस्तों, ये एक्सप्लेनेशन आपको कैसा लगा? उम्मीद करता हूँ ये फ्रेंचिक मूवी आपको ज़रूर मज़ा आया होगा देखने में। ये मूवी साल 1993 को आई थी और उस टाइम इतना विजुअल इफ़ेक्ट से बनाया गया मूवी साल अपने आप में बहुत ही अमेजिंग है। तो इस अद्भुत और अनोखे मूवी के लिए एक लाख तो बनता है दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं किसी और एक्सप्लेनेशन वाले वीडियो में, तब तक के लिए।